तो हाय फ्रेंड्स, अप्रत्याशित टारगेट के साथ बिटकॉइन निन्यानवे हज़ार डॉलर के लेवल पर पहुंच गया है और फाइनली एक बड़ा जंप बिटकॉइन ने यहां पर मारा है और क्रिप्टो मार्केट में ज़बरदस्त यहां पर जो है धमाका मचा रहा है बिटकॉइन। अगर बात करें बिटकॉइन के साथ साथ क्रिप्टो मार्केट की, ओवरऑल लगभग लगभग सभी क्रिप्टो करेंसी अच्छे खासे यहाँ पर पंप हुए हैं चौबीस घंटे में। एक्सआरपी ने चौंकाया है सत्ताईस परसेंट के साथ बढ़कर एक दशमलव चालीस के लेवल पर पहुंच गया है। इथेरियम भी नौ परसेंट के आसपास पंप हुआ है चौबीस घंटे में और लगभग सोलाना नौ परसेंट और इस टाइप से लगभग लगभग सभी क्रिप्टो करेंसी बढ़ी है, कार्डन वगैरह। जैसे कि पता है पाथ टू अल्ट सीजन, जहां पर स्पष्ट है कि बिटकॉइन के साथ साथ लार्ज कैप और इथेरियम में पंप हो रहा है, तो वही चीज़ें यहां पर दिख रही है। लेकिन इन सब के बीच Shiba Inu के ऊपर यहाँ पर बात करें तो Shiba Inu ने पाँच परसेंट ग्रोथ दिखाई है। मार्केट बढ़ा था लेकिन उसी तेज़ी से नीचे गिरा, फिर धीरे धीरे बढ़ने लगा, फिर गिरा, फिर बढ़ने लगा और अभी इस लेवल पर है, पच्चीस के लेवल पर। इन सब के बीच Shiba Inu में कोई ग्रोथ नहीं हो रही है, Shiba Inu में कोई बढ़त नहीं आ रही है। चिंता का यहाँ पर सबक जरूर बन रहा है Shiba Inu, लेकिन इन सब के बीच Shiba Inu के ब्रेकआउट के सिग्नल यहाँ पर मिल रहे हैं, जिसमें बताया गया है कि Shiba Inu का जो अगला टारगेट पॉइंट के बाद फोर जीरो थर्टी सेवन के लेवल पर चले जाएगा, यानी कि सीधे सीधे पच्चीस से थर्टी सेवन का लेवल, जो कि एक अप्रत्याशित लेवल है। वर्तमान की बात करें तो अभी तक जिस लेवल पर ये घूम रहा है उस लेवल को देखें तो ये वही है जहां पर रेजिस्टेंस फेस Shiba Inu अभी कर रहा है। इस रेजिस्टेंस को जैसे ही Shiba Inu पार करता है तो ये जो टारगेट है सीधे सीधे यहाँ पर पहुंचेगा, यानी कि ये जो टारगेट दिख रहा है एक बिल्डिंग से ऊंची थी, मेरे कर्कस माउस का देख लेना, इस बिल्डिंग के करीब पहुंचेगा, यानी कि चार जीरो के साथ थर्टी सेवन का। कौन सा पैटर्न यहाँ पर बन रहा है जिससे ब्रेकआउट मिलेगा और एक बड़ी व्हील्स ने Shiba Inu में एक बड़ी होल्डिंग ले रखी है, कम्युनिटी उसको लेकर काफ़ी चर्चाओं में चर्चा कर रही है और आज के टाइम पे Shiba Inu काफ़ी चर्चा में बना हुआ है, तो उसके ऊपर भी बात करेंगे। कई न्यूज है, अगर आप यहाँ पर देखें, वीडियो पसंद आए तो देखिए चैनल को सब्सक्राइब करा करो। बहुत समय निकाल कर अपने बिजी शेड्यूल में से आप लोगों के लिए वीडियो लाते हैं और आपसे उम्मीद क्या रहती है, एक लाइक कर दिया करो, कमेंट्स पूछ लिया करो, कुछ भी अच्छा ही लिख दिया करो कमेंट्स में और एक लाइक कर दिया करो यार, मनोबल बढ़ता है हमारा, उससे हम और ज़्यादा उत्साह के साथ आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा कंटेंट लाते हैं। देखिए बुल सीजन चल रहा है और ऐसे में हर न्यूज़ इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और आप लोग अगर लाइक नहीं करें तो हम भी डी मोटिवेट हो जाते हैं। ठीक है, अभी भी लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, अभी एक सेकंड लगेगा। अगर आप यहाँ पर देखें तो स्पष्ट तौर पर बताया गया है कि Shiba Inu यहाँ पर एक तेज़ी का झंडा बना रहा है और जो शिबा को सैंतीस तक जाने का जो है संकेत यहाँ पर दे रहा है। शिबा अभी पचपन सॉरी पच्चीस के रेजिस्टेंस को तोड़ सकता है और जैसा कि अली मॉर्टिजिन मॉर्टिनेज ने बताया है कि क्रिप्टो विश्लेषक तकनीकी विशेषज्ञ माने जाते हैं, उनकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक बुल फ्लैग पैटर्न बन रहा है जो टेक्निकल संकेत देता है कि अक्सर ऊपर की ओर गति की निरंतरता का संकेत यहाँ पर है। तो ये पैटर्न यहाँ पर जो है उसी के बेसिस पर यहाँ पर अली मॉर्टिनेज ने बताया है, यानी कि कीमत में वृद्धि की वृद्धि ग्रोथ होने की संभावना बन रही है और समेकन मामूली रीट्रेटमेंट की अवधि होती है जो एक चार्ट ध्वज जैसा बनता है। वर्तमान में अगर Shiba Inu को देखें तो वही पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ दिख रहा है। अगर इस पैटर्न को देखें तो एक ध्वज जैसा बन रहा है, एक डंडा सा, और ये उसके झंडा है, उसका ये डंडा है और ये झंडा है। तो इस टाइप से एक पैटर्न बन रहा है जो इसी बात का संकेत देता है। और देखिए क्रिप्टो मार्केट हो, स्टॉक मार्केट हो, उसमें जो संकेत होते हैं, इंडिकेशन होते हैं, जो कैंडल बनती है वो कैंडल बड़ा यहाँ पर सिग्नल देती है। अगर आप देखो तो इस टाइप से झंडा बनता हुआ दिख रहा है। और इसी बात को लेकर अर्ली मॉर्टेजेज ने यहाँ पर एक ब्रेकआउट की बात कही है। अगर यहाँ पर आगे देखें तो वो कहते हैं कि टोकन की कीमत में लगभग अभी चार परसेंट की ग्रोथ हुई है, दिन के निचले स्तर से सात परसेंट की ग्रोथ हुई है और पिछले कुछ अनिश्चितता दिन रहे हैं। और लोकप्रिय प्रेरित मीम क्रिप्टो में हरकतें किसी भी रोलर कोस्टर की तरह यहाँ पर नज़र आ रही है। तो उसके आधार पर यहाँ पर जो है इस टाइप से झंडा और ब्रेकआउट एक और फ्लैग यहाँ पर बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर इसको भी देखें तो ये भी एक पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ दिख रहा है, इसको भी एक उसी एंगल से माना जा रहा है। तीस के लेवल पर पहुंचने के बाद शिबा की कीमत में बहुत कम स्तर पर पच्चीस परसेंट और वर्तमान स्तर पर अट्ठारह परसेंट जो है कम हो चुकी है। और इसी बात को यहाँ पर फिर से दोहराया गया है कि अकेला जो मूल्य है वो थर्टी एट परसेंट है अगर एक महीने का जो डाउनफॉल देखा जाए। अब यदि शिबा सैंतीस तक बढ़ जाता है तो स्थानीय स्तर से फिर से इसमें जो है बाहर आ सकती है और बसंत के बाद मीम कोइन का यहाँ मूल्य बिंदु अभी तक नहीं देखा गया है। तो कहीं ना कहीं इस लेवल तक पहुंचना Shiba Inu में कम्युनिटी को भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग करेगा, कम्युनिटी को भी काफ़ी उत्साहित करेगा। और ऐसा कयास है कि इसके बाद Shiba Inu में लार्ज कैप की कैटेगरी जैसा ही पंप देखने को मिल सकता है और लार्ज कैप जैसा ही इसमें ग्रोथ जो है आ सकती है। तो वही यहाँ पर पैटर्न बनाते हुए दिखाई दे रहा है, ठीक है। और विश्लेषक कहते हैं कि पच्चीस पर एक बाधा के रूप में ज़रूर यहाँ पर बन रहा है कि एक बाधा ज़रूर है, लेकिन अगर इसको सफलतापूर्वक पार कर लेता है तो शिबा के लिए अच्छे दिन यहाँ पर शुरू हो सकते हैं। क्योंकि ये जो पॉइंट है ना, मई में भी देखोगे तो अप्रैल से लेकर जून तक इसी पैटर्न पर घूमा था शिबा, यहाँ से ऊपर जाने का प्रयास हुआ था लेकिन असफल हो गया था और अभी भी उसी पैटर्न पर बना हुआ है। इसको तोड़ना Shiba Inu के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक बड़ी रैली दिखाने के लिए, ठीक है। और इन सब के बीच एक दूसरी न्यूज़ यहाँ पर आई है यहाँ पर 2.5 बिलियन की एक मेगा व्हील्स का पता चला है, जिसके पास टोटल Shiba Inu सप्लाई का 10% है। अब कम्युनिटी, कल भी मैंने इसके बारे में बताया था, अब इसको लेकर कम्युनिटी में एक नई बहस छिड़ गई है कि आखिर ये होल्डर है कौन, क्योंकि 150 एड्रेसेस से इसने इतनी बड़ी सप्लाई को अपने पास रखा हुआ है, ऑपरेट कर रहा है और जुलाई 2020 से इसने अपनी जो है होल्डिंग ले रखी है। अब संभावना ये है कि जो है जुलाई या अप्रैल में, जुलाई या अगस्त में ही Shiba Inu लॉन्च हुआ था और लॉन्च के साथ ही इसने अपनी होल्डिंग ली और अभी तक नहीं बेची। कुछ कहते हैं कि 38 ethereum के बरा के बदले इसने लगभग यहाँ पर जो है one point one hundred three trillion Shiba token buy किए थे, जिसकी वर्थ उस टाइम दस हज़ार डॉलर के आसपास थी और आज के टाइम पे ये पच्चीस हज़ार मिलियन पच्चीस मिलियन परसेंट का प्रॉफिट गेन कर रहा है, उसके बावजूद यहाँ पर जो है बेच नहीं रहा है। तो कहा जा रहा है कि ये हो सकता है कि कुसामा हो। सोशल मीडिया पर ये बहस चल गई है कि कुसामा हो सकते हैं और उन्होंने अपनी ये होल्डिंग बरकरार रखी है। तो अब ये देखना दिलचस्प होगा कि पता नहीं है कुसामा है या फिर और कोई है, लेकिन जो भी है बहुत बड़ा यहाँ पर जिगरा चाहिए, क्योंकि हम तो पाँच हज़ार दो हज़ार Shiba Inu में लगाकर जब शिबा नहीं बढ़ रहा है ना तो हम टेंशन में हैं कि यार Shiba Inu तो बढ़ ही नहीं रहा है, हमने तो करोड़पति बनने का ख्वाब देखा है। सोचिए इसने तो 2020 से इसको शिबा को होल्ड कर रखा है, जब यहाँ पर थी प्राइस इस टाइम। अब सोचिए यहाँ तक भी गई थी तब भी उसने नहीं बेचा, उसके बाद नीचे गिर गई। कई बार ऐसे उतार चढ़ाव मौका है, ऐसा लगा शिबा जीरो शिबा ख़त्म, उसके बावजूद वो नहीं बेचा, हिम्मत उसने बरकरार रखी। और अब ये जो रैली आई है और फिर से चार साल के बाद बुल रन शुरू हो गया, तो फिर से उससे उम्मीद जगी होगी। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा जिगरा है। लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो आज के टाइम पे यार कहीं ना कहीं एक चीज़ तो नज़र आ रही है कि Shiba Inu में वैसी ग्रोथ अभी तक नहीं हुई है जो एक्सपेक्ट हमने किया था। मीम कॉइन में भी लगभग देखें तो कभी कोई सा कॉइन बढ़ जाता है, कभी कोई सा कॉइन बढ़ जाता है। तो इससे एक बात तो पुख्ता हो रही है इन्वेस्टरों की, एक्सपर्ट की, जो मैंने कई आर्टिकलों में पढ़ा था, उन्होंने ये कहा था कि देखो शिबा शिबा मत करो, सभी मीम कॉइन की बात करो। और यहाँ पर वही चीज़ें हो रही है, आप देखोगे कभी कौन सा मीम कॉइन बढ़ता है, कभी कौन सा मीम कॉइन बढ़ता है। तो सभी में अगर होल्डिंग है तो ही व्यक्ति यहाँ पर एक तरीके से मीम कॉइन से प्रॉफिट निकाल पा रहा है, अन्यथा अगर एक दो कॉइन उसने खरीदे, लाइक शिबा ही खरीद लिया, तो शायद प्रॉफिट वैसा मिल भी नहीं रहा है उसे। तो ये एक चीज़ है कि सभी शिबा सभी मीम कॉइन में आप इन्वेस्ट करो थोड़ा थोड़ा, तो ही एक आध दो एक निकल गए ना तो हमारा लक यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट में दे जाएगा। बाकी भी बढ़ेंगे लेकिन उसकी तुलना में कम बढ़ेंगे। तो यहाँ पर जज कर पाना मुश्किल है अभी अभी के टाइम पे कि कौन सा मीम कॉइन किंग बनेगा। हालांकि बोंक की संभावना और पेपे की संभावना ज़्यादा है बड़े कॉइन में, जैसा कि फरवरी में भी हुआ था। और छोटे कॉइन, जो नए कॉइन, नए मीम अल्ट कॉइन के देखें तो उसमें भी बहुत सारे ऐसे कॉइन हैं जिसके बारे में मैं बताता रहता हूं आपको। तो कुल मिला के हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, देखते हैं क्या कुछ हो पाता है। जो भी अपडेट रहेगी मैं आपको रेगुलर बेस पर देता रहूँगा। टर्बो भी बाइनेंस पर यूएसडीटी में लिस्ट हो गया है, तो टर्बो के भी बढ़ने के चांसेस शायद बढ़ चुके होंगे। मिलते हैं नए वीडियो में, नमस्कार। जो भी अपडेट रहेगी मैं देता रहूँगा। नमस्कार।